राधे राधे एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ मिट्टी के शिवलिंग की आप किस तरह से पूजा कर सकते हैं। बहुत जल्दी शिवरात्रि आने वाली है तो मिट्टी की शिवलिंग बनाकर आप पूजा करें, उससे बहुत ज़्यादा फलों की हमें प्राप्ति होती है, मनोवांछित फल हमें प्राप्त होते हैं उससे। तो सबसे पहले देखिए आप चौकी बिछा लें, आप जिस जगह पूजा करने वाले हैं चौकी के ऊपर आपको कपड़ा अवश्य बिछाना है। और इसके बाद देखिए हम कलश स्थापना करेंगे। तो कलश स्थापना अगर आप करना चाहते हैं तो आपकी इच्छा है, अगर रुद्र अभिषेक अगर आप करते हैं यानी बड़े तौर से अगर अभिषेक करते हैं तो कलश स्थापना करना ज़रूरी हो जाता है। अगर आप छोटा सा अभिषेक कर रहे हैं तो कलश स्थापना की कोई आवश्यकता नहीं है। तो सबसे पहले देखिए पीतल का या तांबे का आप लोटा ले लें, उसको आपको कंठ तक भरना है। उसमें हल्दी, सिपाड़ी, चावल, रोली, हल्दी ये सारा सब कुछ डालें। अगर दूबा है तो दूबा भी आप अवश्य डालें। तो देखिए मैंने कलश पर स्वास्तिक बना दिया है, कलावा भी आपको अवश्य बांधना है। और देखिए आम के या अशोक के पत्ते आप अवश्य लगाएं कलश पर। इसके बाद देखिए हमें नारियल पर भी हमें कलावा ज़रूर बांधना है। और जो नारियल का मुख है ना, आप देख रहे हैं वीडियो में किस तरह से नारियल रखा है, इसी तरह से आपको अपने कलश पर नारियल रखना है। इसके बाद देखिए कलश को हमेशा आसन देकर विराजमान किया जाता है, क्योंकि यहाँ कलश पर हमारे सभी देवी देवता विराजमान रहते हैं। तो देखिए चावल का यहाँ पर मैंने आसन दे दिया है। इसके बाद हम दीपक की स्थापना करेंगे। तो दीपक भी दाहिनी ओर रखा जाता है। जिस प्रकार देखिए कलश हमने दाहिनी ओर रखा है, उसी प्रकार दीपक को भी हम दाहिनी ओर रखेंगे। घी का दीपक हमेशा दाहिनी ओर रखा जाता है। दीपक को भी हमेशा आसन देकर ही आप विराजमान करें। तो थोड़े से चावल ले लें, आप थोड़े सगुन के चावल लिए जाते हैं, तो विराजमान कर दिया है। तो देखिए अब इसके बाद देखिए हम जिस बर्तन में भगवान शिव का अभिषेक करने वाले हैं यानी शिवलिंग का अभिषेक करने वाले हैं, उस बर्तन पर देखिए इस तरह से आप स्वास्तिक बना लें। अगर आप रात के चार पहरों की अगर पूजा करने वाले हैं तो थोड़ा बड़ा बर्तन लें। यहाँ पर देखिए मैंने एक थाली ली है। अगर देखिए इस तरह से देखिए मिट्टी के शिवलिंग बनाए हैं हमने, इसका वीडियो भी इससे पहले हमने अपलोड कर दिया है, आप उसे भी जाकर चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए आप बना सकते हैं। सबसे पहले आप दीपक प्रज्वलित करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर घी का दीपक प्रज्वलित कर लिया है। इस तरह से देखिए मिट्टी के शिवलिंग की आपको स्थापना करना है, यानी थोड़ी ऊंचाई पर करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि अगर जल में काफ़ी देर तक अगर हमारे शिवलिंग रहते हैं तो हमारे शिवलिंग गल जाते हैं, तो थोड़ी ऊंचाई पर रख कर रखें आप। इसके बाद देखिए सीधे हाथ में अपने एक पुष्प ले लें, थोड़े से चावल ले लें और हमारे भोलेनाथ का अपने मन में ध्यान करते हुए देखिए इस तरह से चावल, फूल, पुष्प आपको इस तरह से छोड़ देना है। हाथ जोड़कर भगवान शिव का आपको मन में ध्यान करना है। इस तरह से देखिए हमारी पूजा स्टार्ट हो जाती है। सबसे पहले किया जाता है कलश का पूजन। तो एक पुष्प में रोली चावल लगाकर सबसे पहले आप कलश का पूजन करेंगे। देखिए इस तरह से आपके कलश का पूजन हो जाता है। बहुत ही सरल और सिंपल तरीका इस वीडियो में मैं आपको दिखा रही हूँ। उसके बाद एक पुष्प ले लें, उसके बाद दीपक का पूजन आप ज़रूर करें। तो देखिए ये हो गया हमारे दीपक का पूजन हो गया है। इसके बाद करेंगे हम शिवलिंग की पूजा। तो शिवलिंग में हमने पार्वती जी का, गणेश जी का और हमारे भोलेनाथ का, तीनों का ही पूजन हम साथ में ही करेंगे शिवलिंग के ऊपर। अगर आपके पास अलग अलग मूर्तियां हैं तो आप अलग अलग मूर्तियां भी विराजमान कर सकते हैं। अगर नहीं है तो शिवलिंग पर ही आप तीनों चारों देवताओं का ध्यान करके उन्हीं पर आप पूजा कर सकते हैं। यानी सिर्फ परिवार के में जितने भी सदस्य होते हैं सभी पूरे सदस्यों की पूजा आप शिवलिंग पर कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए जल से स्नान करवाएंगे हम, उसके बाद हम कच्चे दूध से स्नान करवाएंगे। तो देखिए ये है कच्चा दूध। तो देखिए इस तरह से आप कच्चे दूध से स्नान कराएंगे। एक धार लगाकर आपको कच्चे दूध से स्नान करानी है। देखिए इस तरह से कच्चे दूध से स्नान हो गया। इसके बाद कराएंगे हम शुद्ध जल से स्नान। मूर्ति को आपको बिल्कुल भी हिलाना नहीं है। मिट्टी की मूर्ति जब प्रतिष्ठा जब की जाती है तो उसे बिल्कुल भी हिलाया नहीं जाता उस जगह से। इसके बाद देखिए हमने यहाँ पर दही से स्नान करवाया है। तो देखिए इस तरह से आप दही से स्नान करवा लें। दही से स्नान करवाने के बाद आप शुद्ध जल से ज़रूर स्नान करवाएंगे। तो देखिए इस तरह से देखिए आप शुद्ध जल से स्नान करवा दें। उसके बाद करवाएंगे हम घी से स्नान। तो पूरा विधिवत मैं आपको बता रही हूँ। तो इसी तरह से आपको भी जब आप शिवरात्रि के दिन पूजा करें तो इसी तरह से पूजा ज़रूर करें। अगर आप शिवरात्रि पर नहीं किसी अन्य दिन भी अगर इस तरह से पूजा करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, विधि यही रहती है। तो देखिए हमने यहाँ पर घी से स्नान करवाया है, शुद्ध जल से स्नान ज़रूर करवाना है। इसके बाद देखिए आपको
शहद से स्नान कराएं। शहद से स्नान कराने के बाद में आपको शुद्ध जल से स्नान अवश्य कराना है। उस शुद्ध जल में आप चाहें तो लौंग इलायची इत्यादि भी डाल सकते हैं सुगंधी के लिए, इत्र भी डाल सकते हैं जल में, गंगा जल मिला सकते हैं, ये भी डाल करके आप जो है शुद्ध जल से स्नान करा सकते हैं। इसके बाद में जो है आपको शर्करा यानी चीनी से स्नान कराना है। चीनी नहीं है तो आप बूरे से भी स्नान करा सकते हैं, देसी खांड से भी आप स्नान करा सकते हैं। इसके बाद में शुद्ध जल से स्नान अवश्य कराना है। जैसा कि दूध, दही, घी, शहद और शक्कर, ये पांच चीज़ों को मिला करके जो पंचामृत बनता है। तो ये पंचामृत अभी बना रहे हैं और पंचामृत बनाने के बाद में इसको बढ़िया घोल के और आप जो है पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत से स्नान कराने के बाद में आपको मन में ओम नमः शिवाय या नमः शिवाय का जप अवश्य करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। और शुद्ध इसके बाद में जो है आपको शुद्ध जल से बढ़िया स्नान कराना है। शुद्ध जल से जब स्नान कराएं तो ये देखेंगे आप कहीं भी पंचामृत इसमें मूर्ति से लगा नहीं हो। इसके बाद में जो है आप फिर पूजन या गंधोदक स्नान करेंगे। गंधोदक स्नान में आप रोली डाल के स्नान करा सकते हैं, चंदन डाल के स्नान करा सकते हैं और जायफल, जावित्री इत्यादि को भी आप पीस के उसका भी स्नान करा सकते हैं। उसके बाद में शुद्ध जल के बाद में आप जो भांग जो है विजया स्नान इसको बोलते हैं, तो आप विजया स्नान कराएं। विजया स्नान कराने के बाद में आप जो है शुद्ध जल से स्नान अवश्य कराएं। शुद्ध जल से स्नान कराने के बाद में आप जो एक पुष्प में रोली चावल लगा करके भोले बाबा पे चढ़ा देंगे और इसके बाद में एक बेलपत्र चढ़ाएंगे। बेलपत्र में आप जो है चंदन लगाएं, चंदन लगाएं या ओम नमः शिवाय लिख लें या राम राम जो भी आप लिखना, राधे राधे जो भी लिखना आप चाहते हैं वो उस बेलपत्र पे आप लिख सकते हैं। इसके बाद बेलपत्र चढ़ाएं और बेलपत्र चढ़ाने के बाद में आप जो श्रृंगी होती है उस श्रृंगी में जो ये आप देख रहे हैं, जैसे श्रृंगी से अभिषेक, तो श्रृंगी का रोली चावल से पूजन करेंगे। और पूजन करने के बाद में इसमें दूध और जल मिला करके आप चाहें तो प्योर दूध से भी अभिषेक कर सकते हैं और जल मिला करके भी अभिषेक कर सकते हैं। और अगर आपके पास बरसात का जल है तो वो भी मिला सकते हैं, वो बहुत श्रेष्ठ है। और जब जब अभिषेक करेंगे तो उस समय आप नमः शिवाय का उच्चारण आपको अवश्य करना है। मन ही मन में नमः शिवाय नमः शिवाय जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा संभव हो उतना आप जो है नमः शिवाय का उच्चारण करें। अभी आप देख रहे हैं 108 बार नमः शिवाय का यहाँ उच्चारण करके जो है भगवान शिव का अभिषेक श्रृंगी के द्वारा किया जाता है। श्रृंगी ये गाय का मुख है, इसको गौमुख बोलते हैं कि भाई जैसे आपने देखा होगा गंगोत्री में या यमुनोत्री में जो गंगा जी निकल रही हैं वो गौ के मुख से के बराबर ही निकल रही हैं, गौ के मुख से ही निकल रही हैं। तो इसी प्रकार ये भी धारणा है कि ये जो है वैसे गाय के सींग का महत्व रहता है, नील गाय के सींग का जो महत्व रहता है। तो अगर नील गाय का सींग नहीं है तो आप ये चा पीतल की आती है श्रृंगी, चांदी की आती है, आप तांबे की आती है, तो तांबे में दूध को शुद्ध नहीं माना जाता है, इसलिए जो है आप तांबे की तांबे की न लेकर के पीतल की या चांदी की श्रृंगी लेकर के उससे अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद में भगवान का जो शिव के ऊपर जो बेलपत्र है उसको उठा करके अपने आँखों से और मस्तक से लगाएंगे। इसके बाद में शुद्ध जल से स्नान कराने के बाद में आपको दो वस्त्र पहनाना है। जैसे आप देख रहे हैं एक कलावा नीचे पहनाया, एक ऊपर। उसके बाद में हमने यहाँ जो है यज्ञोपवीत यानी जनेऊ पहनाया। और जनेऊ पहनाने के बाद में जो है एक चम्मच जल छोड़ा था। उसके बाद में भोले बाबा को हमने इसी मूर्ति में जो है आकृतियाँ निकाली हैं, भावना की है कि एक साइड पार्वती जी हैं, एक साइड गणेश जी हैं और बीच में भोले बाबा हैं और सामने नंदी है, सर्प है। तो उनका सबका जो है हमने यहाँ रोली चावल से आप देख रहे हैं, आप ऐसे पूजन कर रहे हैं रोली चावल चढ़ा करके। और आप जहाँ जो है रोली चावल चढ़ाने के बाद में जो है पुष्प चढ़ाएँ और पुष्प चढ़ाने के बाद में बिलपत्र चढ़ाएं। तो बिलपत्र चढ़ाते समय आप बोले ओम त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम चतुर्धायुधम त्रिजन्म पाप संहारम बिल्वपत्र शिवार्पणम, ये मंत्र बोल करके ऐसे आप जो है बिलपत्र चढ़ा देंगे। बिलपत्र चढ़ाने के बाद आप जो है एक, ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ जितना हो सके उतना बिलपत्र आप चढ़ाएं। बेलपत्र का विशेष महत्व है। और बेलपत्र चढ़ाने के बाद में आप जो है शमी पत्र चढ़ाएंगे। अभी आप देखेंगे शमी शम्यते पापम समी लोहित कंटका धार्या अर्जुन बाणानाम रामस्य प्रियवादिनी शमी पत्राणि भगवते सांब सदा शिवाय नमः। शमी पत्राणि समर्पयामि। शमी पत्र आप चढ़ाएंगे और शमी पत्र चढ़ाने के बाद में जो है आप अभी देख रहे हैं शमी पत्र, ये अकौआ के फूल चढ़ाए हैं, अकौआ के देखो ये शमी पत्र है, शमी पत्र चढ़ाया है, अकौआ के फूल चढ़ाए हैं। इसके बाद में जो है शास्त्रों में ऐसा वर्णन आता है आप सौ बेलपत्र चढ़ाते हैं और एक समी पत्र जो चढ़ाने का फल जो प्राप्त होता है वो सौ बेलपत्र चढ़ाने के बाद में एक समी पत्र चढ़ाएंगे तो जो आपको पुण्य और जो फल सौ बेलपत्र से प्राप्त होता है वह है एक समी पत्र चढ़ाने से प्राप्त होता है। इसके बाद आप देख रहे हैं गुलाल, गुलाल हमने चढ़ाया यहाँ, और गुलाल चढ़ाने के बाद में आप जो है भोले बाबा का जी क्या श्रृंगार कर रहे हैं, भोले बाबा का अलग अलग चीज़ों से बाबा का श्रृंगार किया जा रहा है। तो गुलाल के बाद में अभी आप देखेंगे अबीर चढ़ाएंगे, वो चमकीला जो होता है उसको चढ़ाया है, और इसके बाद में जो है हल्दी, हल्दी चढ़ाते हैं। तो हल्दी और ये सुहाग सामग्री आप देख रहे हैं, भगवती पार्वती जी का यहाँ ध्यान करके नाना परिमल द्रव्याणी के बाद में जो है सुहाग सामग्री, और सुहाग सामग्री इसलिए चढ़ाई जाती है, शास्त्रों में ऐसा वर्णन मिलता है कि पति की दीर्घायु के लिए सुहाग स्त्रियों को जो है सुहाग सामग्री मतलब सुहागिन स्त्रियों को दान करना चाहिए। जैसे आप पार्वती जी का आप पूजन कर रहे हैं तो पार्वती जी सुहागिन है, तो इसलिए जो है सुहाग की सामग्री पार्वती जी को चढ़ाई जाती है। और आप जो है इसके अलावा किसी ब्राह्मण को भी सुहाग सामग्री का आप दान कर सकते हैं। और अगर आपकी कुंडली में कहीं शुक्र गड़बड़ है तो आपको निश्चित ही जो है सुहाग श्रृंगार की सामग्री दान करना चाहिए। उसके बाद में आपने देखा हमने धूप दीप दिखाई दी, उसके बाद में हम ड्राई फ्रूट जो है मेवाओं का भोग लगाया, और मेवाओं के भोग लगाने के बाद में ऋतुफल जो है पपीते का भोग लगाया, और भोग लगाने के बाद में जो है किसी प्रकार की कोई कमी रहती है तो उसके लिए हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं और दक्षिणा चढ़ाते हैं। तो यहाँ हमने दक्षिणा भी चढ़ाई, क्योंकि आपको इसमें दिखेगी नहीं, वो पीछे की साइड में दक्षिणा रख गई थी, ये श्रृंगार सामग्री के साथ ही दक्षिणा थी, इसलिए आपको नहीं दिख रही है। और इसके बाद जो है फिर यहाँ आरती कर रहे हैं। तो आरती करने में आपको जो भी आता है मंत्र, जैसे कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेन्द्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। अब जो है इसके बाद में जो है पुष्पांजलि, जैसे ओम पुष्पांजलि करी, नाना सुगंध पुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पांजलिर्मया दत्ता ग्रहाण परमेश्वर शाम्ब सदा शिवाय नमः। मंत्र पुष्पांजलिम समर्पयामि। अब जो है श्रम, श्रम पुष्पांजलि चढ़ाने के बाद में भगवान भोले बाबा से आप हाथ जोड़ के प्रार्थना करेंगे, हे प्रभु हमारी इस पूजा में जो भी त्रुटि हो उसको क्षमा करें, और हमने जिस कामना और जिस मन से यह पूजा की है आप उस कामना और उस मन से हमारी इस पूजा को स्वीकार करें। और ऐसे भावना करते हुए और बाबा को आप जो है साष्टांग दंडवत प्रणाम करें। जय श्री राधे मित्रों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब अवश्य करें।